अजो है है लोग देख वेडियो तो आज थोड़ी सी शॉट सी एक वीडियो मां आपके लिए लेके आया हूं खास तोर से चंडीगड रेजिडेंस के लिए और जो बाहर से चंडीगड से रोज डेली कम्यूट करते हैं उनको लेक चोटी सी वीडियो है आपको पता ही होगा जैसे की चंडीगर ने new rule implement किया है कि जो yellow line rule है जो आप 16 से 17 round about से लेके हाइ c court के round about तक जाओगे तो एक yellow line rule इंप्लीमेंट किया है रूल में आपके साथ शेर करता हूं उसमें क्या है और कैसे आपको अपने वहिकल को चलाना है और क्या नया है उस रूल में और क्यूं आपका चलान होगा अगर आप यétait लाइन पे जाते हो तो है लेक अवा। तो अभी मैं मटका चौंक से लेफट लूँगा तो वहाँ पे येलो लाइन वाला रूल में आपको थोड़ा सा बता देते हूं अब उस लेन पे आप ना चलाओ गाड़ी तो आपके लिए बेतर रहेगा क्योंकि अगले महीने से तो चंडिगर वाले जो चंडिगर पुलिस है चंडिगर ट्रेफिक पुलिस है आपका चलान करेगी कोई भी वाइकल है तो इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं जो भी मे यह रोड पर टर्न लिया और यहां पर आप देखोगे एक येलो लेन रोड जा रही है मेरे बिल्कुल सामने अन दे एक्स्ट्रीम लेट आफ ड़ आप देख सकते हो येलो लेन रोड है तो इस लेन पर आपको वाइकल नहीं चलाना है यह लेन कमर्शल वाइकल के लिए है आपके लिए अपना वाइकल इस लेन से इधर रखें तभी आपके लिए अच्छा रहेगा नहीं तो चंडिगर ट्राफिक पुलिस किसी को छोड़ती नहीं है और और आजकल कैमराज बहुत ही जादा अत्या धुनिक तरीके से बहुत ही हाइटेक कैमराज लगा चुके हैं चंडिगर प्रसाशन दोरा इंस्टॉल कियो हैं हर एक राउंड अबाट पर जैसे वाइकल जा रहा है मेरे साथ से तो इसका चलान होने के बहुत ही जादा चांसि है और आप देख सकते हो यहां पर आप देखो कितने हाइटेक कैमराज लगाए हैं देखो तो यहां पर आप थोड़ा सा वाइकल आराम से चलाएं और यह जो डबल लेन वाली रोड पर उस पर आपकी जो स्पीड है वो है अराउंड 60 किलोमेटर पर आर और जो डबल लेन और जिसमें डिवाइडर है यह भी चंडिगर परशाशन की तरफ से रूल इंप्लिमेंट हुआ है नया विदाउट डिवाइडर वाली रोड पर 50 है और विद डिवाइडर वाली रोड पर 60 है तो यहलो लेन वाला रूल आपको समझ में आ गया होगा तो आप बने रहों मे तो यह आप देख रहे हों इसी राव डाउंडबाउट से लेगे है हाई कोर्ट तक के राउंडबाउट पर यह यैलो लेन रोड इन्टा इंप्लिमेंट किया यालो लाइन वाला तो आप थोड़ा सा इस separate को चलिए बाकी घर पर रहिए stay safe stay at home stay healthy sayonara जयान